पहले साउंड का स्पीड क्या होता है, जो अभी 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 तक मैंने बताया, फटाफट देखो यहाँ पे साउंड का स्पीड क्या होता है, अंडर रूट ऑफ क्या होता है, some modulus of elasticity upon क्या, डेंसिटी। जो मॉड्यूलस ऑफ इलास्टिसिटी, जो modulus of elasticity Young's modulus होता है फॉर सॉलिड्स, ये सॉलिड्स के लिए होता है, और ये बल्क मॉड्यूलस होता है फॉर गैसेस, ठीक है, लिक्विड्स। तो अपन गैसेस के बारे में बात करते हैं। अब इसमें बेसिकली मैंने एक चीज देखी, लैप्लास ने जो बोला under root of bulk modulus upon density, Laplace के हिसाब से वो फॉर्मूला क्या था, गैमा पी बाई डेंसिटी था। समझ में आ रहा है? तो बल्क मॉड्यूलस को अपन ने क्या लिख दिया, इस बल्क मॉड्यूलस को क्या लिख दिया, gamma into pressure. And this gamma is adiabatic process में हम लोग देखेंगे कि एडियाबैटिक का कुछ चीज है वो, ठीक है। अब गैमा पी बाई डेंसिटी हो गया, इसका मतलब स्पीड मेरा जो है साउंड का वो किसके ऊपर डिपेंड रहता है। अब थोड़ा सा मैं यहां पे दिखाता हूं स्पीड किसके ऊपर डिपेंड रहता है, प्रेशर और डेंसिटी के ऊपर। ये, ये जहां, यहां पे क्या प्रेशर है और क्या डेंसिटी उसके ऊपर डिपेंड रहता है। मैं और एक फॉर्मूला यहां पे लिख के रखता हूं, अंडर रूट ऑफ, इसको हम लोग ने क्या लिखा था, R T divide by molecular mass, molecular weight, right, ये था ना। अब मुझे होता सपोज टेम्परेचर कांस्टेंट होगा, टेम्परेचर कांस्टेंट होगा तो आर तो वैसे भी यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट है, कोई भी एक पर्टिकुलर गैस के लिए मोलर मास भी सेम ही रहेगा, गैमा भी वही कांस्टेंट ही है, सब कुछ कांस्टेंट है। तो for temperature constant, for temperature constant होगा तो मुझे होता प्रेशर के ऊपर डिपेंड रहता है क्या velocity of, velocity of sound? नहीं, it is same. तो देखो for for constant temperature V is constant, यहां से पता चल गया ना तुमको, for constant temperature V is constant, इतना ध्यान में रखना। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज मैंने बोली। बी पार्ट जो मैं यहाँ पे अभी लिखने वाला हूं, ह्यूमिडिटी। ह्यूमिडिटी का क्या इफेक्ट आता है आपको पता है? जब ह्यूमिड होता है एयर, जब ह्यूमिडिटी का क्या इफेक्ट आएगा मुझे तो, एयर ह्यूमिड होगा तो डेंसिटी बढ़ेगी या कम होगी? मुझे तो डेंसिटी बढ़ेगी या कम होगी? ह्यूमिड एयर की डेंसिटी कम होती है या बढ़ती है? गाइज एक चीज ध्यान में रखना, डेंसिटी जो होती है ह्यूमिड एयर की वो क्या होती है, कम होती है, ठीक है, क्योंकि वाटर वेपर आता है उसमें, नॉर्मल एयर में नाइट्रोजन विट्रोजन सब कुछ होता है, तो ह्यूमिड एयर की डेंसिटी क्या होती है, कम होती है। डेंसिटी कम हो गई तो वेलोसिटी क्या होता है, it is inversely proportional to one by root of density ना, दिख रहा है ना आपको। डेंसिटी कम हो गई, वेलोसिटी क्या हो गई, वेलोसिटी क्या हो गई, बढ़ गई। समझ में आ रहा है? तो मॉइस्ट एयर में जो मॉइस्ट एयर होता है, जितना मॉइस्ट, मॉइस्ट एयर होगा तो मॉइस्ट एयर में स्पीड ऑफ साउंड क्या होगा, ज्यादा होगा। समझ में आ रहा है?
समझ में आ रहा है क्या? सो, मतलब डेंसिटी ऑफ, ठीक है, ये बेसिकली ह्यूमिड एयर है और ये एयर है, तो डेंसिटी एयर की ज्यादा होगी उससे, इतना ध्यान में रखना। मतलब एक क्वेश्चन बेसिकली कौन सा फॉर्मूला अपन ने यूज किया, इसी, यही फॉर्मूला यूज किया, ठीक है। इसके बाद कभी-कभी क्या होता है, देखो ह्यूमिड का टेम्परेचर का अपने इफेक्ट आ गया, तो टेम्परेचर बढ़ गया, टेम्परेचर बढ़ गया तो क्या होगा। अब कुछ कुछ क्वेश्चंस आते हैं गाइस, कुछ कुछ क्वेश्चंस आते हैं जो इस तरीके से किए जाते हैं, ठीक है। अंडर रूट ऑफ स्पीड ये क्या था, gamma R T by M naught था। अब किसी ने बोला सर टेम्परेचर कुछ डेल्टा टी से बढ़ गया तो स्पीड कितने से बना, बढ़ा। एग्जाम्पल, ये एग्जाम्पल वन देता हूं मैं यहां पे, ठीक है। डेल्टा टी से टेम्परेचर बढ़ा तो डेल्टा टी से बढ़ गया तो टेम्परेचर क्या हो गया, we dash हो गया, मतलब सॉरी स्पीड क्या हो गया, we dash हो गया, गैमा आर, और टेम्परेचर क्या हो गया, टी प्लस क्या हो गया यहाँ पे छोटा सा डेल्टा टी हो गया। समझ में आ रहा है, डिवाइड बाय एम not. किसी को पता है कि इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना होता है? पता है आपको क्या कैसे सॉल्व करना होता है? टी कॉमन निकाल दो तो यहाँ पे क्या आ गया, अंडर रूट ऑफ क्या, gamma R T by M naught one plus delta T by T naught, delta T by T. याद है अभी ये क्या, क्या बनने वाला है, क्या बनने वाला है? किसी ने बायोनॉमियल पढ़ा होगा थोड़ा सा, तो gamma R T by M naught की वैल्यू क्या होती है, वी होती है। चलो इसको we not बोल देते हैं। तो इस टाइप से भी क्वेश्चंस बनते हैं, we not, और यहां पे क्या आ गया, one plus delta T by T to the power क्या हो गया, हाफ। कुछ अभी कुछ समझ में आ रहा है क्या, क्या होता है? एक अप्रोक्सीमेशन होता है गाइस, ये अप्रोक्सीमेशन होता है और ये काफी ज्यादा जेईई मेन जेईई एडवांस में काम में आता है, कभी-कभी नीट में भी काम में आता है। One plus x to the power n is equal to one is approximately equal to one plus n x, ये वाला टाइप का अप्रोक्सीमेशन होता है, ठीक है। When x is very small, कब, व्हेन एक्स, ये ऐसा कुछ किया है क्या कभी आपने, किया है क्या ऐसा वाला कुछ? नहीं किया है? चलो कोई, कोई दिक्कत नहीं, करवाऊंगा मैं इसका, इस टाइप का एक, एक, इस टाइप का एक क्वेश्चन कराऊंगा। एक्चुअली सिंपल पेंडुलम, जब मैं ना हीट एंड थर्मोडायनामिक्स में आपको ये पढ़ाने वाला हूं, जब सिंपल पेंडुलम जो होता है ना उसका टाइम पीरियड चेंज होता है, तो टाइम पीरियड चेंज होता है तो कितने से टाइम पीरियड चेंज होता है वो उसका भी एक है ऐसे ही चीज, वो बताऊंगा मैं उस क्वेश्चन में, लेकिन अभी के लिए इसका आंसर क्या आ गया। तो एग्जाम्पल वन था, इस टाइप से करना होता है वो, और मैं डायरेक्टली यहाँ पे लिख दूं वन प्लस एन एक्स। एक काम करूंगा मैं, ये जो क्वेश्चन है जब क्वेश्चन सॉल्व करूंगा तभी बताऊंगा मैं आपको, ठीक है। अभी के लिए सिर्फ ऐसे ही लिख दो। इस टाइप के कुछ कुछ क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है, इस टाइप के कुछ कुछ क्वेश्चंस बनते हैं गाइस, ठीक है। तो ये जो मैंने आपको लिखा है यहाँ पे कि कैसे साउंड स्पीड ये होता है और उसके क्या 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 क्वेश्चंस बन सकते हैं। जब क्वेश्चन एक्चुअली बनेंगे तो आपको समझ में आएगा कि कितना इजी था, कि कैसे Sound Wave को एज अ Pressure Wave देखते हैं। पहली बात, अब मैं यहाँ पे ना कुछ पहले तो मैं आ, ये ये लिख रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है, ये ऐसा ऐसा करके मैंने ड्रॉ किया है और यहाँ पे ये पूरा का पूरा है, ठीक है। यहाँ पे हम लोग क्या बोलते हैं, ये कौन सी वेव दिखाई है मैंने, स्ट्रिंग वेव, ठीक है। आपको ऐसा लगेगा कि स्ट्रिंग वेव है, ठीक है। अब थोड़ा सा ना आपको कोरिलेट करना है string wave and sound wave. मुझे बताओ यहाँ पे ये स्ट्रिंग थी जो मैंने यहाँ पे लिखी है, अब मुझे बताओ ये मैं पॉइंट्स अलग अलग एक एक पॉइंट लिखता हूं मैं, ठीक है। Point number one two three four five, ठीक है। अब मुझे बताओ ये वाला जो पार्टिकल है, ठीक है, ये वाला पार्टिकल, इसके ये वाला पार्टिकल, ये वाला पार्टिकल एक्चुअली कहां पे, ये वाला पार्टिकल एक्चुअल में कहां पे अभी, ये इस इस पॉइंट पे है क्या नहीं है ना, ये तो ऊपर है ना कहीं पे, समझ में आ रहा है क्या? तो ये वाला पार्टिकल तो ऊपर है, ये वाला पार्टिकल कहां पे, ये वाला पार्टिकल, इधर का पार्टिकल एक्चुअल में कहां पे है, ये वाला पार्टिकल नीचे है, ये वाला पार्टिकल ऊपर है, ये वाला पार्टिकल नीचे है एक्चुअल में, बराबर। इधर का ये वाला पार्टिकल भी इधर है। अब मुझे बताओ ये तो स्ट्रिंग वेव में तो पार्टिकल ऐसे ऐसे घूमते हैं, ऐसे ऐसे स्ट्रिंग वेव में तो भाई ऐसे ऐसे घूमते हैं पार्टिकल्स, लेकिन मुझे बताओ Sound Wave में ऐसे घूमते हैं क्या? Sound Wave में जो डिस्प्लेसमेंट होगी, जो पार्टिकल की डिस्प्लेसमेंट होगी, तो मैंने सपोज मैं यहां पे ड्रॉ करूं तो करस्पॉन्डिंग इधर का जो पार्टिकल, अब मैं यहां पे ना एक काम करता हूं, मैं यहां पे एक लाइन ड्रॉ करता हूं, ठीक है, ये पॉइंट लिखता हूं वन, इसके जस्ट नीचे वाला पॉइंट टू, इसके नीचे वाला पॉइंट थ्री। अब मैं क्या करता हूं, देखो करस्पॉन्डिंग पार्टिकल देखो यहाँ पे क्या है, पहले समझने की कोशिश करो गाइस। जो मैंने one two three four five जो पॉइंट्स लिखे हैं उनका उनका सबका वो सब पॉइंट, वो सब पार्टिकल्स उस इस प्रेजेंट टाइम, इस प्रेजेंट टाइम में वो सारे पार्टिकल्स कहां पे, उधर ही है। तो ये पार्टिकल सारे जो point number one, point particle number two, particle number three, four and five, ये सारे पार्टिकल्स कहां पे है, मीन पोजीशन पे, मीन पोजीशन पे, इस, इस जैसे मैंने ड्रॉ किया उसमें मीन पोजीशन मतलब क्या, वहां पे है ना, देखो ना यार यहाँ पे ही है ना। हाँ, उसके बाद जब वेव ट्रेवल होगी तो पार्टिकल टू भी अपना ऑसिलेट करेगा ऊपर नीचे, लेकिन अभी प्रेजेंटली ये जो, ये जो मैंने पिक्चर अभी खींचा हुआ है, मतलब ये प्रेजेंटली इस पर्टिकुलर इंस्टेंट पे one two three four five particle उधर के उधर है, ठीक है। अब मुझे बताओ एक्चुअल में Sound Wave में जो पार्टिकल नंबर टू भी जो घूमने वाला है वो कैसे घूमने वाला है गाइस, ऐसे ऐसे घूमने वाला है, समझ में आ रहा है, आगे पीछे ऐसे ऐसे घूमने वाला नहीं है। तो इसीलिए अपने को ये समझने के लिए थोड़ा सा मुश्किल जाता है। तो ये ऐसे ऐसे घूमने वाला है, ठीक है। तो अब ऐसे ऐसे घूमने वाला है ना, तो एक काम करता हूं, हम लोग करस्पॉन्डिंग दिखाते हैं, ठीक है। हम लोग क्या बोलते हैं, जो जैसे कि ये वाला पार्टिकल जो मैं अभी ब्लू में दिखा रहा हूं, ये वाला पार्टिकल का डिस्प्लेसमेंट कहां पे, ऊपर। अब ऊपर का डिस्प्लेसमेंट is analogous to क्या, जब ऊपर डिस्प्लेसमेंट होगा इसका मतलब ये वाला जो पार्टिकल होगा, इधर का जो पार्टिकल होगा उसका डिस्प्लेसमेंट कहां पे होगा, आगे होगा।
मतलब ऐसे ऐसे घूम रहा है, इट इज एनालॉगस टू ऐसे टुवर्ड्स राइट। नीचे का डिस्प्लेसमेंट, जैसे कि ये पार्टिकल का डिस्प्लेसमेंट सपोज नीचे है, इसका मतलब क्या, टुवर्ड्स लेफ्ट। तो जो बेसिकली ऐसा ऐसा घूम रहा है, ऐसा पकड़ लो, ऐसा ऐसा घूम रहा है, ठीक है। तो अब मुझे एक बात बताओ, सिमिलरली ये जो मैंने अभी आपको बताया, ठीक है, मैं अभी यहां पे लिखता हूं। अब मुझे बताओ, ये पार्टिकल नंबर जो पार्टिकल टू, ये जो सेकंड पार्टिकल है, सेकंड पार्टिकल का यहां पे ये जो आजू बाजू वाले सारे, इसके जो पीछे वाले सारे जो पार्टिकल्स है वो कहां पे शिफ्ट हुए होंगे? ये सारे जो पार्टिकल्स है, सारे जो पार्टिकल्स है ये कहां पे शिफ्ट होंगे? ये उसका डिस्प्लेसमेंट ऊपर है, इसका मतलब सारे डिस्प्लेसमेंट टुवर्ड्स पार्टिकल टू के इसमें। तो मतलब ये जो इधर के जो सारे पार्टिकल्स है, ये सारे जो पार्टिकल्स है वो कहां पे शिफ्ट हुए होंगे अपने मेन पोजीशन से टुवर्ड्स राइट ना। मतलब ये सारे पार्टिकल का डेंसिटी कहां पे बढ़ा है, इधर डेंसिटी बढ़ा है ना, इधर डेंसिटी बढ़ा है। पार्टिकल टू के बाजू वाले जो पार्टिकल्स है इनका सारा, ये जो सारा डिस्प्लेसमेंट है, ये डिस्प्लेसमेंट कहां पे है? पीछे, मतलब ये कहां पे शिफ्ट हुए होंगे? ये सारे पार्टिकल्स कहां पे शिफ्ट हुए होंगे? टुवर्ड्स कहां पे? लेफ्ट। तो मतलब मैं ऐसा बोल सकता हूं कि ये जो सारे पार्टिकल्स है इसके इधर के, ये टू वाले जो पार्टिकल्स है इसके इधर वाले, ये भी सारे के सारे पार्टिकल्स कहां पे हुए होंगे? इधर हुए होंगे। तो मुझे बताओ सारे पार्टिकल की डेंसिटी कहां पे बढ़ रही है? इधर बढ़ रही है ना। सारे पार्टिकल की डेंसिटी कहां पे बढ़ रही है? इधर बढ़ रही है, ठीक है। सारे पार्टिकल की डेंसिटी इधर बढ़ रही है, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं गाइस? इसको हम लोग क्या बोलते हैं? कंप्रेशन। क्या बोलते हैं गाइस? भाई इसमें मतलब सारा का सारा डेंसिटी यहां पे आ गया, तो कंप्रेशन हो गया। अब मुझे बताओ, ये, ये पार्टिकल नंबर थ्री देखो, पार्टिकल नंबर थ्री देखो, इसके आगे वाले पार्टिकल देखो, मुझे बताओ ये सारे पार्टिकल कहां पे, ये सारे पार्टिकल कहां पे, टूवर्ड्स कहां पे, इसका डिस्प्ले ऊपर है, मतलब ये टूवर्ड्स कहां पे जा चुके हैं, राइट जा चुके हैं। तो इधर के सारे पार्टिकल भाग गए इधर से। इसके पीछे वाले पार्टिकल देखो, ये सारे पीछे वाले पार्टिकल कहां पे, सारे पीछे वाले पार्टिकल टुवर्ड्स कहां पे जा चुके हैं, लेफ्ट। तो इधर के पार्टिकल भी सारे भाग गए। तो मुझे बताओ यहाँ पे पार्टिकल्स की तो बहुत कमी हो गई ना, पार्टिकल्स है ही नहीं, सारे पार्टिकल इधर जा चुके, इधर के पार्टिकल इधर जा चुके, तो यहाँ पे क्या बन गया, रेयरफैक्शन। समझ में आ रहा है? मतलब यहाँ पे डेंसिटी क्या हो गई, यहाँ पे पार्टिकल की डेंसिटी क्या हो गई, डेंसिटी क्या हो गई, कम हो गई। यहां के पार्टिकल की डेंसिटी क्या हो गई, डेंसिटी क्या हो गई, बढ़ गई। थोड़ा सा समझ में आ रहा है कि मैं क्या बोल रहा हूं? Why sound wave is a is a combination of rarefaction and compression? थोड़ा सा समझ में आ रहा है?
नहीं समझ में आ रहा है कि why it is a combination of compression and rarefaction, ठीक है। अब मुझे तो क्वेश्चन ये फोर देखो, फोर इस पॉइंट पे देखो, इस पॉइंट पे देखो क्या होगा। ये सारे पार्टिकल्स कहाँ पे हैं? ऊपर, मतलब टूवर्ड्स कहाँ पे होंगे? टूवर्ड्स कहाँ पे होंगे? इधर। ये सारे पार्टिकल्स कहाँ पे होंगे? टूवर्ड्स लेफ्ट होंगे, मतलब कहाँ पे होंगे? टूवर्ड्स लेफ्ट मतलब कहाँ पे? पीछे। तो ये सारे पार्टिकल यहाँ पे देखो, यहाँ पे सीरीज ऑफ कंप्रेशन, ये हो गया वापस कंप्रेशन, आप देखते जाओ क्या होगा, ये क्या हो गया? Series of compression, rarefaction, compression, rarefaction. समझ में आ रहा है? अब मुझे होता सब जगह पे एकदम डेंसिटी ज्यादा हो गई तो प्रेशर ज्यादा हो गया, डेंसिटी कम हो गई तो प्रेशर कम हो गया, बराबर ना? आप इस तरीके से समझ जाओ, इस, इस तरीके से समझो कुछ कुछ चीजें। तो बेसिकली हम लोग क्या बोल सकते हैं, यहाँ पे प्रेशर ज्यादा हो गया, यहाँ पे प्रेशर कम हो गया, यहाँ पे प्रेशर ज्यादा हो गया, प्रेशर कम हो गया। तो can we write sound wave in terms of pressure wave? We can write sound wave in terms of pressure wave, right? समझ में आया? और एग्जैक्टली बीच में, मतलब एग्जैक्टली ये जो पॉइंट्स होते हैं ना, कुछ कुछ जो मैंने यहाँ पे लिख रहा हूँ, एग्जैक्टली ये जो पॉइंट होता है यहाँ पे, यहाँ पे प्रेशर जो होता है ना, वो कंप्रेशन भी रेयरफैक्शन नहीं, दोनों का सपोज अपन एवरेज ले लेंगे तो यहाँ पे जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर होगा वही होगा। यहाँ का प्रेशर क्या होगा? सबसे ज्यादा होगा, तो P, P naught plus delta P होगा। यहाँ का प्रेशर क्या हो जाएगा? P naught minus delta P हो जाएगा। यहाँ पे प्रेशर जा-, ज्यादा, प्रेशर कम, फिर यहाँ पे वापस प्रेशर ज्यादा, P naught plus delta P. जहां पे सबसे मैक्सिमम है इधर का प्रेशर क्या होगा इस पॉइंट का? पी नॉट, मतलब P naught is let's say atmospheric pressure, तो atmospheric pressure normal average pressure है, उससे ज्यादा उससे कम होते रहेगा, तो प्रेशर वेरी करते रहेगा। तो इसलिए जब, जब Sound Wave जाती है मीडियम से तो मीडियम का प्रेशर कम ज्यादा कम ज्यादा होते रहता है, समझ रहे? तो इसलिए Sound Wave can be describe as pressure wave.